फिर से ट्रेंड में आया Boycott का ज़माना। भगवा रंग की बिकनी में दिखी दीपिका और बवाल हुआ पब्लिक में। शाहरुख को पड़ी गंदी गंदी गालियाँ और जलाए गए पोस्टर्स। हेलो फ्रेंड्स, मैं SF Hasina स्वागत करती हूँ अपने चैनल पर। जैसा कि आप सब जानते हैं कि शाहरुख खान की फ़िल्म PATHAN का गाना जो है वो रिलीज हो चुका है, जिसमें बेशरम रंग गाने की थीम है, जहां पर सोनाक्षी सिन्हा ने बिकनी में डांस किया है और कई तरह के चेंजेस बिकनी में किए हैं। लेकिन भगवा रंग के कलर की बिकनी पर दीपिका हो गई ट्रोल और साथ ही साथ पब्लिक का गुस्सा भी झेला। तो साथ में मध्य प्रदेश के मंत्री ने भी दीपिका को कई तरह की टिप्पणी भी दी। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश के मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने ये कहा कि इस गाने को काफ़ी गंदी मानसिकता के लिए बनाया गया है, जिसमें कई गंदे गंदे सीन्स भी दिखाए गए हैं। तो वहीं पे शाहरुख खान के पब्लिक लोगों ने पोस्टर्स भी जलाई। तो वहीं पर नरोत्तम मिश्रा का ये कहना था कि अगर इस सीन में वीडियोज़ जो हैं, गंदी गंदी वीडियोज़ जो दिखाए जा रहे हैं, अगर उन्हें चलाया गया इस फिल्म में तो वो अपने इलाके में इस फिल्म को रिलीज़ नहीं होने देंगे। तो वहीं पर पायल रोहतगी ने भी एक बड़ा बयान दिया है दीपिका के इस बेशरम रंग को लेकर। उन्होंने कहा है कि दीपिका ने कई ऐसे बिगनीस में इस गाने पर डांस किया है, लेकिन भगवा कलर की यानी ऑरेंज कलर की बिकनी पर ही बवाल क्यों? दीपिका ने ऐसा तो नहीं किया कि हमारे किसी भी सनातन धर्म या किसी भी भगवान की पोस्टर या पिक्चर को पहना हो या या कपड़े में बने पिक्चर को पहना हो, वो सिर्फ रंग है। तो ऐसी बकवास चीज़ों पर ध्यान ना दें। तो वहीं पर आपको बताते चले कि शाहरुख खान की आने वाली फिल्म PATHAN को लेकर काफ़ी ज़्यादा बवाल मच चुकी है। तो जनता में ये भी कहा जा रहा है कि इस फिल्म को Boycott किया जाए। तो वहीं पर नेताओं ने, जैसा कि नरोत्तम मिश्रा ने दीपिका को कहा कि वो अंग प्रदर्शन करते हुए नज़र आ रही हैं या फिर वो भगवा रंग के कपड़े पहनी हुई नज़र आ रही हैं, तभी से सोशल मीडिया पर ये चर्चा प्रचलित हो गई और सारे जो हैं दीपिका पर ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि दीपिका अपने अंग प्रदर्शन करते हुए इस वीडियो में नज़र आ रही हैं। तो वहीं पर हम बात करते हैं आज की युवाओं के, तो ये गाना PATHAN का ये जो गाना है वो भी आज के युवाओं पर क्या असर पड़ेगा ये भी कहीं ना कहीं बताया जा रहा है। और पब्लिक कह रही है कि हमें ऐसे अगर फ़िल्म के गाने देखने मिलेंगे तो पता नहीं कि फ़िल्म में क्या क्या होगा। तो इसीलिए फ़िल्म को या तो सुधार किया जाए, उसके क्लिप्स को काट कर वापस से दोहराया जाए और बेहतर तरीके की क्लिप्स बनाई जाए, या फिर इस फ़िल्म को बैकआउट किया जाए, ऐसा गैंग्स का कहना है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि बैकआउट का चलन पिछले साल से चल रहा है। अब देखना ये है कि PATHAN मूवी में क्या क्या चेंजेस आते हैं। अगर चेंजेस नहीं आते हैं तो वो बॉक्स ऑफिस पर चलती भी है या फिर नहीं। अब देखना यह है दोस्तों कि शाहरुख खान आने वाले स्टेप में क्या करते हैं और दीपिका का इस बयान पर क्या जवाब होने वाला है। वेल, दोस्तों हम आपको और भी ऐसी खबरें बताते रहेंगे, लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर ले ताकि हम जो भी वीडियो लाते हैं आप तक सबसे पहले पहुँचे। तब मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.